मैं हूं Saniya KhanAapka, आप देख रहे हैं Prahar Times. संसद के दोनों सदनों में दिल्ली हिंसा पर चर्चा करते हुए गृह मंत्री Amit Shah ने नागरिकता संशोधन कानून और नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर पर कहा, NPR में किसी से भी कागज नहीं मांगा जाएगा और किसी को भी डॉक्यूमेंट दिखाने की ज़रूरत नहीं है। लोगों को आज़ादी है, आपके पास जितना जवाब है उतना ही बताएं। किसी भी नागरिक के सामने डी यानी Doubtful जैसी टर्म का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। वहीं Asaduddin Owaisi ने गृह मंत्री Amit Shah के बयान पर हमला बोला है। Amit Shah के बयान को Owaisi ने Doubtful बताया है। Owaisi का कहना है, अगर ये लोग NPR कराएंगे तो NRC भी होगा। मगर वहीं दूसरी तरफ Owaisi ने ये भी सवाल खड़ा किया है कि अगर NPR में डॉक्यूमेंट्स नहीं मांगा जाएगा तो फिर passport number, driving licence number, voter I D number, Aadhaar number, mobile number, PAN card number इच्छा अनुसार बताने की बात क्यों की जा रही है।
मैंने खुद स्पष्टता करी है, प्रेस रिलीज किया है कि NPR के अंदर कोई डॉक्यूमेंट मांगा नहीं जाएगा। एक एक दूसरा दूसरा पहले के NPR में भी नहीं मांगा गया था, इसमें भी नहीं मांगा जाएगा। दूसरा, उन्होंने कहा था इंफॉर्मेशन नहीं है तो हम क्या करें, इसकी भी स्पष्टता प्रेस रिलीज कर कर दी है कि जितनी इंफॉर्मेशन देनी है उतनी देने के लिए आप आजाद हो, पूरा ऑप्शनल है। तीसरा,
नहीं है, लेकिन ये आप लोगों ने स्पष्ट नहीं किया, ये आप लोगों ने स्पष्ट नहीं किया।
एक मिनट, मैं लोकसभा मा, मान्यवर, मैं आपको बताता हूं, चलो आपने अब तक नहीं सुना, मेरी बात अब तक नहीं पहुंची, तो मैं अभी कह देता हूं, लीजिए पहुंच गई, आमने सामने बैठे हैं, कृपया आप समर्थन करिए। मैं आपको भाई एक मिनट, मैं स्पष्टता के साथ कहता हूं, NPR में कोई डॉक्यूमेंट मांगा नहीं जाएगा। एक दूसरा, जो इंफॉर्मेशन आपके पास नहीं है वो आप नहीं दे सकते हो। और तीसरा, कोई डी भी, मैं कह रहा हूं गृह मंत्री नाते Rajya Sabha के पटल पर कह रहा हूं कि कोई डी लगने वाला नहीं किसी को। किस, अब, अब ए, ए, मेरी बात तो समाप्त हो। किसी को इस देश को, इस देश में किसी को NPR की प्रक्रिया से डरने की जरूरत नहीं है। और दूसरी बात, दूसरी बात है जी, मैं मैंने बताया ना, जिसकी इंफॉर्मेशन खाली होगी उसको डी में डाला जाएगा, जो आपने कहा नहीं।
आप बता दीजिए, सदन में कह दीजिए।
अरे सुनो ना, अरे बैठ जाओ बैठ जाओ मान्यवर, मुझे पूरी बात कहने दो। अरे पूरी बात तो कहने दो, बैठ जाओ पहले।
बैठिए बैठिए
एक मिनट मुझे सुनकर बताओ, एक मिनट मुझे, अरे मुझे सुनकर बताओ,
बैठिए बैठिए बैठिए, आप बैठिए, बैठ जाइए, बैठ जाइए, not allowed, बैठ जाइए, आप बैठ जाए, बैठ जाइए,
पूरी बात सुनो पहले, पहले पूरी बात सुनो। एक मिनट,
प्लीज बैठिए नीचे।
एक मिनट, ओ डायरेक्ट, एक मिनट डायरेक्ट भाई, एक मिनट मुझे सुन लीजिए, मैं क्या कह रहा हूं।
आए आए मान बैठिए बैठिए
बैठ जाइए, मैं, मैं जवाब देता हूं ना।
बैठिए बैठिए
अरे विनय विश्वम जी, मैं जवाब देता हूं, सुनिए तो, मुझे बोलने भी नहीं देंगे यार।
बैठिए नीचे, बैठिए
एक सेकंड आप सुनिए ना, मगर भैया थोड़ी सहिष्णुता बढ़ाइए, मुझे बोलने भी नहीं देंगे।
भाई को बैठिए,
तो मर गया।
ऐसा नहीं है, मेरी बात सुनिए। मैं ये कह रहा हूं कि मैं मैं अजीब, अभी मेरा वाक्य ही भी पूरा नहीं हुआ, खड़े हो गए।
बैठिए, सुनिए सुनिए।
जिसकी जगह खाली होगी कोई भी, इसको डी लगा देंगे, जैसा आप कहते हैं ऐसा होने वाला नहीं है।
और उस रूल्स में साफ तौर से लिखा हुआ है कि NPR होगा तो NRC होगा, चाहे वो रूल थ्री हो या रूल फोर हो या सबसेक्शन फोर हो, कि NPR होगा NRC होगा। तीसरी बात यह है कि अगर जब आप डॉक्यूमेंट्स नहीं पूछे तो NPR क्यों करेंगे आप? आप कह दीजिए NRC नहीं करेंगे, आप क्लैरिटी के साथ कहते नहीं है। और एक अहम बात जो है, जो होम मिनिस्ट्री की वेबसाइट पर जो इन्यूमरेटर्स मैनुअल है, उस मैनुअल में गवर्नमेंट सरकार खुद इन्यूमरेटर से कह रही है कि जब आप किसी इलाके में जाएंगे तो वाइड पब्लिसिटी दीजिए ताकि जनता के पास से उनका आधार कार्ड वॉलंटरी दे दें, वो passport number, mobile number, EPIC card, driving licence का नंबर। ये क्या है फिर? ये आप खुद कह रहे हैं अपने इन्यूमरेटर्स को। और रूल सेवन सबसेक्शन टू क्या कह रहा है कि जो घर का बड़ा होता है उसकी जिम्मेदारी है कि सब चीज़ें दे। तो होम मिनिस्टर का खुद स्टेटमेंट Doubtful है, वो मिसलीडिंग स्टेटमेंट दे रहे हैं। NPR इसलिए करना चाहते हैं ताकि NRC करके Doubtful सिटीजन करार दिया जाए और उसके बाद ज़्यादातर जैसे आसाम में NRC हुआ, तेरह लाख उन्नीस लाख लोगों के नाम नहीं आए, जिसमें से आप सिर्फ तेरह लाख जो गैर मुस्लिम है उनको सिटीजनशिप देंगे और जो पाँच लाख नहीं देना चाह रहे, तो इनकी नीयत यही है। उनका इन्यूमरेटर्स मैनुअल में क्या कह रहा है, रूल फोर क्या कह रहा है, रूल सेवन क्या कह रहा है, वो बता दें। होम मिनिस्टर का स्टेटमेंट खुद Doubtful है। सरकार ये कह रही है कि फिल वक्त अभी, फ्यूचर में तो करेंगे, आप NPR इसलिए करना चाहते हैं ताकि कल NRC हो सके।
यानी गृह मंत्री के बयान के बाद भी NPR पर असमंजस बनी रहेगी। यानी ये तय है कि NPR होगा तो NRC भी होगी। Prahar Times की खबरें देखने के लिए सब्सक्राइब करें ताकि हर खबर आप तक पहुंचे।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।